दोस्तों में हूं सिद्धास अज हम बात करेंगे पोट्रेट फोटोग्राफी के बारे में पोट्रेट फोटोग्राफी में कौन सी कौन सी लेंस बहुत इंपोर्टांट है कौन सी लेंस में पोट्रेट फोटोग्राफ बहुत अच्छा होता है तो पहले बात करते हैं क्या प पोट्रेट फोटोग्राफ है तो पोट्रेट फोटोग्राफी के लिए क्या-क्या लेंस बहुत इंपोटन्ट है और कौन सी लेंस में पोट्रेट फोटोग्राफ बहुत अच्छा होगा तो इसके बारे में अच्छा हम बात करेंगे तो मैं अभी आपको बता हूँगा फुल वेडिंग में ब्राइट और गुरूम का फोटोग्राफ करते हैं क्लोजब लेते हैं जो कि पोट्रेट फोटोग्राफ है क्रॉप सेंसर बोडी में जो कि बिगनर लेवल का DSLR है और सेमी प्रोफेशनल DSLR है उसमें 50 mm पोट्रेट फोटोग्राफी में बहुत काम आता है क्यों नमर जितना कम होगा हमको उतना ज्यादा हायर अप्रेशर मिलेगा अप्रेशर इतना खुला मिलेगा तो ज्यादा मिलेगा जो कि आजकाल फोट्रेट फोटोग्राफी में बहुत यूज होता है तो इसलिए 50 mm में लोयर एफ नमबर है जैसे कि 1.8 1.4 है जो कि क्रॉप सेंस बहुत बढ़ा फोटोग्राफ्स होगा जैसे कि 18-135, 18-105, 18-140 हो कि क्रीट लेंसे क्यामरे के साथ मिलता है तो उस टाइप के लेंस में हमको फोकाल ज्यादा करना पड़ता है पोट्रेट फोटोग्राफ्स के लिए क्यूंकि 18 mm या 24 mm में कुछ भी फोटोग्राफ्स हम कर नहीं है तो उस टाइम में हमको जितना हो सके हायर मागनिफिकसन रखे फोकाल लेंद रखे जैसे कि 105, 135, 140 या 85 से ज्यादा मागनिफिकसन रखे तो पोट्रेट फोटोग्राफ्स उसमें अच्छा हो सकता है और डूल कीट लेंज जो मिलता है 18 से 55 और 15 से 250 या 17 से 300 तो उसमें हमको जो लेंज मिलता है 55 से 250 ओ पोट्रेट फोटोग्राफ्स के लिए बहुत बढ़हा लेंज है क्यूंकि उसमें ज्यादा फोकाल लेंद मिलता है तो बहुत आच्छा अच्छा सेलोड डिप्त फिल्ड हमक करें 55 से 250 में हम यूज करें तो पोट्रेट फोटोग्राफ्स बहुत आच्छा होगा मोगर पोट्रेट फोटोग्राफ्स के लिए सबसे इंपोर्टांट बात यह है कि हम प्राइम लेंस यूज करें प्राइम लेंस यूज करने से डीटेल सापनेस के साथ साथ हमको 508 10 और क्यानन का 5D Mark 3 Mark 4 जो कि फूल फ्रेम क्यामरा है प्रोफेशनल लेवल का क्यामरा है उसमें हम पोर्टेट फोटोग्राफी के लिए सबसे बढ़या लेंज 85 mm है जो कि 1.8 और 1.4 एप नुम्र में मिलता है जो कि पोर्टेट फोटोग्राफी के लिए सबसे बढ़या ले से क्योंकि उसमें फोकल लेंद हमको 85 मिलता है उसके साथ साथ लोयर अप्रेचर भी मिलता है और हम चाहें तो 17 से 200 जो की प्रोफेशनल लेबल का लेंद से इस टाइप का लेंद भी उज़ कर सकते हैं पोट्रेट फोटोग्राफी के लिए उसमें लोयर अप्रेचर 2.8 है और फोकल लेंद 17 से 200 है जो के बहुत बढ़या फोकल लेंद है पोट्रेट फोटोग्राफी के लिए मगर पोट्रेट फोटोग्राफी के लिए प्राइम लेंज बहुत बढ़े है तो 85 म में बहुत आच्छा पोट्रेट फोटोग्राफ्स मिलेगा इसके साथ साथ 24 से 17 2.8 जो लेन्स है वो भी हम portrait photographs के हिसाब पे यूज़ कर सकते हैं मगर ये lens यूज़ करने से हम 17 और 55 से ज्याधा फोकल लेंद्ध यूज़ करें portrait photograph के लिए क्योंकि 24 में अच्छा portrait photographs नहीं आएगा और lower f number यूज़ करें और 135 mm lens, micro lens ये सब lens को हम portrait photographs के हिसाब से भी यूज़ कर सकते हैं मगर full frame camera में 85 बहुत बढ़िया portrait lens है और crop sensor camera में 50 mm बहुत बढ़िया portrait lens है ये था portrait photography के मारे में कौन सी lens बहुत important होता है मगर portrait photography करने के time में कुछ छोटा छोटा important factor है उसको ध्यान देना चाहिए तो हमारा photograph बहुत अच्छा हो पाएगा जैसे कि किसी का portrait photograph हम केचते हैं तो आए लेवल में photograph करें आए लेवल में photograph करने से क्या होगा क्यारेक्टर जो ओर ठीक ठाक दिखा जाएगा और portrait photographs बहुत आच्छा होगा अगर हम उपर से photographs करेंगे जैसे कि कोई character नीचे है और हम उपर से photographs करेंगे तो character छोटा दिखाए जाएगा और नीचे से photographs करेंगे तो character बहुत बड़ा देखा जाएगा तो आए लेवल में photograph करें दोस्तों यह है portrait photography के बारे में अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो like किजिए और मेरा चनल को subscribe किजिए share किजिए thank you